ठीक है, डॉक्टर Naval Kishore, अभी सौरभ के पास भी ले चलूंगा। नवल भाई, कुछ तो बताइए क्या हो रहा है, आपको सब मालूम होगा, आप बस हमें ही नहीं बताते हैं, जनता को और मीडिया को ही नहीं बताते हैं, हमें सूत्रों से चलाना पड़ता है फिर।
मानक जी, आप तो वो सब भी बता देते हैं जो हमको भी मालूम है, नहीं है, हमारे दल को भी मालूम नहीं है और पूरा बिहार की जनता को भी मालूम नहीं है।
हाँ।
और ऐसा एक भ्रम पैदा कर देते हैं कि लोगों को पूछना पड़ता है कि आखिर ये जो संशय है वो क्यों बना हुआ है, इस पर कुछ तो बोला जाए। बाकी तो आप देख ही रहे हैं कि सरकार जो है एक ऐसे नेतृत्व में है जहां पर कि लगभग पाँच दशक का अनुभवी चीफ मिनिस्टर हैं और बिहार ही नहीं पूरे देश के सबसे युवा और कर्मशील नेता उप मुख्यमंत्री के रूप में बिहार की जनता की सेवा कर रहे हैं।
हाँ।
युवाओं को जो नौकरी दे रहे, दे रहे हैं वो सिर्फ बिहार ही नहीं पूरे देश में चर्चा का विषय बना हुआ है। जो जाति गणना हुआ और उसके आधार पर आबादी के हिसाब से हिस्सेदारी तय की गई, वह बिहार का विकास मॉडल पूरे देश के लिए उस पर दबाव बन रहा है। भारतीय जनता पार्टी परेशान है कि उसका जवाब उसके पास क्या होगा, तो वो तमाम तरह के अटकलें उस तरह का निर्माण करती है। और जो बिहार की बिहार की जनता जो वास्तव में चाहती थी वो इस नेतृत्व के माध्यम से मिल रहा है। तो ये तो भाजपा के लिए परेशानी का विषय है ही, इसलिए सुशील कुमार मोदी जी परेशान हैं, गिरिराज जी तो उनसे भी ज़्यादा परेशान है कि हमने तो ताला बंद कर दिया था, ये खोलेगा अगर केंद्रीय नेतृत्व तो क्या करेंगे, मानना ही पड़ेगा। तो ये तमाम तरह की बातें जो है वो भाजपा द्वारा निर्मित है। उसी संदर्भ में मनोज झा जी ने पूछा है कि भाई अगर ये संशय इस तरह का माहौल बन रहा है, संशय है, तो इसका जवाब दे देना चाहिए।
हाँ।
महागठबंधन के वो नेता है, पूरी तरह से नेता है, मुख्यमंत्री हैं और वो सर्वमान्य नेता है महागठबंधन के, इसलिए बोला है। उन पर कोई तंज नहीं कसा है या उनसे कोई शिकायत नहीं, उनको बोला है कि भाई अगर इस तरह का संशय मा
आपको पूरा भरोसा है क्या डॉक्टर Naval Kishore Nitish Kumar NDA में नहीं जा रहे हैं? पूरा भरोसा है आपको?
एकदम सौ प्रतिशत भरोसा है कि वो नहीं जाएंगे, क्योंकि 2022 में उन्होंने देश की जनता के सामने बोला कि ये जो 2014 में जो लोग आए थे वो सोचते हैं कि उन्हीं के हिसाब से पूरा दुनिया चलेगी, और जिस तरह का माहौल उन्होंने देश में बना रखा है कि जो उनके साथ है उस दल को भी तोड़ देते हैं। देखिए लोजपा को एक से दो कर दिया और अपने ही दल के खिलाफ में, अपने ही गठबंधन के खिलाफ में लगातार वो काम करते रहे। आप चाहे मुकेश सहनी का ही उदाहरण देख लीजिए, तो वैसे परिस्थिति में उन्होंने तय किया कि पूरे देश में घूम घूम कर विपक्षी दलों को इकट्ठा करेंगे।
ठीक है, ओके ओके। क्या JDU के विधायक लालू यादव के संपर्क में हैं? क्या JDU के कुछ विधायक आपके संपर्क में हैं?
नहीं मानक जी, ये सब देखिए, ये सब जो आप चला रहे हैं या जो भाजपा चाहती है कि ऐसा न्यूज चले, वो तो उसका तो एक अलग दुनिया है कि कौन किससे मिल रहा है, किसको तोड़ रहा है, किसको जोड़। अरे सरकार चल रही है, फिर तोड़ने और जोड़ने की जरूरत कहां से आई? ये सरकार बिहार की देश, बिहार की जनता की सेवा कर रही है और उसे एक समावेशी विकास के मार्ग पे ले जा रही है।
कहां सरकार चल रही है? राजभवन में हाई टी के प्रोग्राम में तेजस्वी यादव नहीं गए, RJD का एक भी मंत्री नहीं गए, आप कह रहे हैं सरकार चल रही है। राजभवन के गणतंत्र दिवस के कार्यक्रम में डिप्टी CM नहीं गए, आपके कोई मंत्री नहीं गए, एक मंत्री गया गिनती का। आप कह रहे हैं सरकार बढ़िया चल रही है।
बता बताइए मानक जी, निमंत्रण कोई अधिनायकवादी परमादेश नहीं है कि उसका उसका मानना ही करना पड़ेगा। निमंत्रण तो एक निवेदन है कि आप आइए हमारे यहाँ, जाना नहीं जाना तो मानक गुप्ता के पास है ना उसका अधिकार, नहीं जाना होगा तो कोई और पहले से पूर्व निर्धारित कार्यक्रम होगा, इसलिए नहीं नहीं, स्वतंत्रता दिवस नहीं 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 नहीं, ये, ये बिल्कुल संभव है, लगा होगा, उनका भी प्रोग्राम लगा होगा और वो नहीं गए होंगे तो उसका कोई निजी का, कारण होगा, कोई सार्वजनिक और राजनीतिक कारण नहीं होगा, ये आप जरूर कह सकते हैं, लेकिन वैसा कुछ होगा नहीं।
अरे गणतंत्र दिवस का प्रोग्राम है भाई, गणतंत्र दिवस का प्रोग्राम है और सारे मंत्रियों का कोई ना कोई कार्यक्रम लगा हुआ था पहले। कैसी बात कर रहे हैं आप? अच्छा, क्या JDU के सारे विधायक BJP के साथ जाने के पक्ष में होंगे अगर नीतीश जी फैसला करते हैं तो?
मानक जी नहीं नहीं, JDU के सारे विधायक महागठबंधन की सरकार में है और वो बिहार की जनता को जो सेवा जन सरोकार के मुद्दे पे जो काम चल रहा है, वो चाहे शिक्षा के क्षेत्र में, आप, आप ये नहीं देखें कि मात्र सत्तर दिन में दो लाख सत्रह हजार नौकरियां दी गई, नियुक्ति पत्र की श्रृंखला चली, जिसका अनुकरण आदरणीय माननीय प्रधानमंत्री जी को भी करना पड़ा। तो ये तो बिहार की जनता के साथ में बिहार की जनता को जो सेवा दिया जा रहा है वो तो अनुकरणीय है। और नीतीश जी के नेतृत्व में, जनता दल यूनाइटेड के विधायकों के दल के नेतृत्व में ये काम हो रहा है।
डॉक्टर Naval Kishore, एक सेकेंड, डॉक्टर Naval Kishore, नवल भाई एक सेकेंड, मेरी हमदर्दी आपके साथ है। लालू यादव इतने पुराने, सबसे पुराने, सबसे मंझे हुए चतुर नेताओं में से एक, तेजस्वी यादव युवा, इतने शार्प, और ऐसा लग रहा है कि आप देखते रह गए, बिल्कुल देखते रह गए, और BJP Nitish Kumar को आपके बिल्कुल सामने से खींच के ले जा रही है, और आप अभी भी कह रहे हैं कि नहीं सब ठीक है, कुछ नहीं हो रहा है।
अरे मानक जी, BJP क्या कर सकती है क्या नहीं कर सकती है। BJP Nitish Kumar को 2022 अगस्त 2022 में नहीं रोक पाई, वो तो गुजरात, ये महाराष्ट्र के विधायकों को गुजरात होते हुए होते हुए आसाम के मुख्यमंत्री के पास पहुंचा दी उनका सुरक्षा करने के लिए।
हाँ।
ये बात नहीं है। बिहार का जो तासीर है ना, राजनीतिक तासीर, वो पूर्ण रूप से समाजवादी है।
हाँ।
ये जो दो योद्धा है सामाजिक न्याय के, कर्पूरी ठाकुर के विंग से, वो बिहार को एक बहुत अच्छे दिशा में ले जा रहे हैं। यहां पर इस तरह का कोई संदेश या सूचना जो है वो गलत साबित होगा।
अच्छा, नीतीश जी कैसे नेता हैं Naval Kishore?
अब बताइए, ये भी आपको बताना पड़ेगा, नीतीश जी महागठबंधन की सरकार का नेतृत्व कर रहे हैं, एक युवा चेहरा के साथ, तालमेल के साथ गठबंधन में पूरे बिहार को एक अच्छा शासन दे रहे हैं।
हाँ ठीक है,
ये इस ये कहने की बात है।
हाँ नहीं नहीं, मैंने इसलिए पूछा क्योंकि हो सकता है कि कल आप फिर मेरे शो पर आए और तब आपको उनको पलटू चाचा कहना पड़े, इसीलिए मैंने कहा कि तारीख के हिसाब से पता लग जाएगा कि कल कहा था ये और आज कह रहे हैं ये।
मानक जी, हो सकता है कि आपको भी अपना कैप्शन बदल, बदलना पड़ जाए कि BJP की तमाम कोशिशें और हमारी अटकलें बेकार साबित हुई।
<laughs> नहीं, हमें कोई दिक्कत नहीं है, हमें तो जैसा पता चलेगा, जो खबर मिलेगी। क्यों आशुतोष, हम तो वही मीडिया का काम क्या है हमारा, तो यही, हम तो मैसेंजर हैं, सूत्रों से खबर मिल रही है, देखो जो मिल रही है वो हम बता रहे हैं। और इसीलिए मैंने कहा JDU के विधायक गोपाल मंडल ने बड़ी इंपॉर्टेंट बात कह दी है, क्या वो सही कह रहे हैं Naval Kishore? उसके बाद गुरु प्रकाश के पास जा रहा हूं। क्या JDU टूट सकती है?
नहीं नहीं, देखिए कौन क्या कह रहा है उसकी अपनी एक सोच होगी और पृष्ठभूमि होगी, उसका जवाब मैं मैं इसलिए नहीं दे सकता हूं कि जो सरकार चल रही है वो बहुत अच्छे से चल रही है और ओनली फैक्ट क्या है आज के डेट में और रहेगा आने वाले समय में कि महागठबंधन इंटैक्ट है और BJP जो कि पूरे देश को गुमराह कर रही है उसको जवाब देने के लिए जो इंडिया गठबंधन बना है, जिसका नेतृत्व जो किया है मुख्यमंत्री Nitish Kumar ने, उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे।
अच्छा ठीक है, ओके। आमतौर पर Naval Kishore चुप नहीं होते हैं, आज देखिए मुझे कुछ कहना ही नहीं पड़ रहा है, अपने आप चुप हो जाते हैं चार पांच लाइन बोलने के बाद। बिल्कुल अनुप्रिया के पास भी वही वही माहौल है।